हिमाचल में फाइब डे वीक, पचास फीज़दी स्टाफ के साथ खुलेंगे सरकारी कार्याले अधी सुचना जारी हिमाचल में दुकानों और मार्किट टाइमिंग को ले कर लिया गया फैसला, डीसी तैय करेंगे दुकाने खोलने और बंद करने का टाइम प्रदेश में कोरोना संकर्मन के लगादार बढ़ रहे मामलों के कारण मुखेमंत्री जैराम ठाकुर के 15 जनवरी तक सभी तैय कारीक्रम स्थगित उना में पुलिस्थाना अंब के तहत बनेदी हट्टी में तेज रफ्तार कैंटर चालक ने कुचला स्कूटी सवार मौत दोनों राज्यों की पुलिस ने दबोचा मनाली के भजोगी में पांच मंजिल अमकान में लगी आग डेड़ मंजिल जली लाखों रुपे का नुकसान राजिपाल राजेंद्र विश्वनात आरलेकर ने मुखेमंत्री जैराम ठाकुर के साथ राजभवन परिसर में उठाया बर्फबारी का आनंद बुंतर पुलिस ने सुलजाई बजोरा में विजली दफ्तर में हुई चोरी की वारदात एक लाख पचास हजार रुपे की एच्टी तार्ट चोरों से बरामत हिमाचल में भारी बर्सबारी का दौर जारी 434 सड़कों पर आवाजाही बंद 1680 बिजली ट्रांसफार्मर ठप होने से कई जगव ब्लैक आउट अगर आप अपने क्षेतर की कोई समस्तिया या अन्य कोई खबर सरकार तक पहुँचाना चाहते हैं तो हमसे संपर करें आप अपनी न्यूज हमें भेज सकते हैं ewn24news.gmail.com या वाटसेप नंबर 8988-765-225 पर